आप सभी दोस्तों का आज के इस सेशन में स्वागत है। आज के इस सेशन में हम कंपटीशन एक्ट 2002 का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट डिस्कस करेंगे। Let's give it a heading first. आइए एक इसको हेडिंग दे देते हैं। टॉपिक का नाम है एरियाज, prohibited areas. Prohibited areas हम सब जानते हैं कंपटीशन एक्ट के अंदर एक अथॉरिटी बनाई गई है जिसका नाम है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो वो कौन-कौन से एरियाज हैं जहां, जहां पर CCI लोगों को प्रोहिबिट करती है कि ये काम नहीं करना, ये काम आपको नहीं करने देंगे, या आप कह सकते हैं regulated एरियाज कि कहां पर CCI अपने रेगुलेशंस बना सकती है, किन-किन मुद्दों पर वो डिस्कस कर सकती है। या इस, इन दोनों का एक कॉमन में नाम दे दूं, इन दोनों को मैं कॉमन नाम दे दूं और बोलूं areas affecting, areas affecting competition. Competition act को बनाया गया कंपटीशन मार्केट में कंपटीशन को प्रमोट करने के लिए, कंपटीशन को प्रोटेक्ट करने के लिए, कंपटीशन को रेगुलेट करने के लिए। अब ये काम करेगा कौन? ये काम करेगा कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया को पावर देनी होगी कि नहीं देनी होगी? हाँ, तो आइए हम इन सब बातों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डिस्कस कर रहे हैं कि वो एरियाज कौन-कौन से हैं जहां पर CCI को रूल बनाने की, रेगुलेट करने की पावर है, जहां पे उसे लोगों को जाने से रोकने की पावर है। तो वो कौन-कौन से एरिया है, ये बात हमें डिस्कस करनी है दोस्तों। तो हम इसका एक कॉमन नाम दे रहे हैं एरियाज अफेक्टिंग कंपटीशन, और एग्जाम में बहुत हिट क्वेश्चन इसका एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, शाबाश। तो आइए, बहुत शिद्दत से आपने ये सेशन को देखना है, बहुत प्यार से आपने पढ़ना है। आइए शुरू करते हैं। The competition act, the competition act focuses On the following affecting, on the following, following word लिखा है यहाँ पर, following areas affecting competition, affecting competition. कौन कौन से वो एरियाज हैं? शाबाश, इसमें मैं आपको बता दूँ, हम बेसिकली इसके अंदर पाँच सेक्शन है हमारे, section 3, section 4, section 5, section 6 and section 49। ये पाँच जो सेक्शंस हैं उनकी एक लिस्ट तैयार करेंगे और पहला पॉइंट नोट करेंगे आप। सबसे पहले क्या चीज प्रोहिबिट करती है? प्रोहिबिशन। इन पाँचों कामों में आपको CCI के, CCI के जो टारगेट है, लक्ष्य है, जिस चीज के लिए CCI को बनाया गया, वो क्या मैंने फॉर्मूला बताया? PPR, promotion of competition, protection of competition, regulation of competition. वो तीनों चीजें आपको इन पॉइंट्स में नजर आएँगी। इन पॉइंट्स को जब आप नोट करोगे तो आपको एकदम समझ में आएगा, हाँ भाई ठीक बात, ठीक बात है ये। दूसरी बात पढ़ेंगे आपको लगेगा हाँ भाई ठीक बात है, ये भी ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए जरूरी है। जो मैं पाँचों पॉइंट आपके साथ डिस्कस कर लूँगा तो बैकग्राउंड में, आपके माइंड के बैकग्राउंड में पीपीआर चलता रहना चाहिए और हर पॉइंट को आपने माइंड में, मैं नहीं करूँगा, आप खुद एनालिसिस करेंगे, आपके मन से खुद आवाज आनी चाहिए, हाँ भाई ये काम पीपीआर के लिए जरूरी है, ये काम पीपीआर के लिए जरूरी है। पीपीआर मतलब objectives of the competition act 2002, जिस मकसद के लिए CCI को बनाया गया। तो आइए प्रोहिबिशन, फर्स्ट पॉइंट है prohibition of anti, anti competitive agreements, यानी वो एग्रीमेंट्स जो एंटी कॉम्पिटिटिव है, ठीक है, वो सब एग्रीमेंट्स जो एंटी कॉम्पिटिटिव हैं उनको क्या करेंगे? प्रोहिबिट करेंगे, एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स। और एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स के लिए हमें मेनली क्या पढ़ना पड़ेगा? सेक्शन 3 नोट कर लीजिए बेटा, सेक्शन 3। भाई 90% चांस है कि इन पाँचों सेक्शंस में से ही क्वेश्चन आएँगे, इसके 90% चांस ये हैं। आइए नोट करेंगे बेटा, agreements, agreements like, like Tie in arrangements, tie in arrangement, इनको मैं डिटेल में भी डिस्कस करूँगा, ठीक है। अभी सिर्फ इनके नाम नाम लिख रहे हैं, इन सबको मैं बहुत ज्यादा डिटेल में भी डिस्कस करूँगा, आप चिंता ना करें। पहले तो हम ये देख रहे हैं ना, पहले तो हम इन सब सेक्शंस को जो मैं यहाँ बताने वाला हूँ, पहले तो मैं एक लिस्ट बना रहा हूँ कि वो कौन-कौन से एरिया हैं, वो कौन-कौन सी चीजें हैं जहाँ पे CCI काम करेगा। तो अभी कुछ वर्ड्स ऐसे लिखूँगा यहाँ पर जो समझ में थोड़ा कम आएँगे आपके, लेकिन आपने ये देखना है कि हम इस टॉपिक का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। इस टॉपिक का हमारा ऑब्जेक्टिव वो लिस्ट बनाना है, वो एरियाज की लिस्ट बनाना है जहाँ CCI काम करेगी। तो इसलिए थोड़ा पेशेंस रखना। ये जो टाई इन अरेंजमेंट मैं थोड़ी देर बाद बताऊँगा बेटा, इसको डिटेल में डिस्कस करूँगा, इसकी डेफिनेशन लिखवाऊँगा आपको, ऐसे नहीं मजा आएगा, ऐसे बता के ऐसे मैं कुछ बोलूँगा आप भूल जाओगे, टाइम वेस्ट होगा, तो इसलिए अभी नहीं बता रहा। अभी आप नोट कर लीजिए, अब उन एरिया की लिस्ट बना लीजिए, एग्जाम में आपको आठ नंबर दिला सकता है। जो ये काम मैं लिख रहा हूँ इस पेज के ऊपर, ये आठ नंबर आपको दिला सकता है एग्जाम के अंदर। तो सिर्फ आप क्या करिए, वो लिस्ट बनाइए पहले तो, फिर बाद में एक एक वर्ड आपको मैं समझाऊँगा, आपको चिंता बिल्कुल नहीं करनी है। एक, अ, शाबाश, tie in arrangement, exclusive dealings, ये डिफरेंट टाइप के एग्रीमेंट्स होते हैं। एक्सक्लूसिव डीलिंग्स, जहाँ पे एक आदमी कहता है कि तूने मेरे साथ ही काम करना है, किसी और के साथ नहीं करना। Refusal to deal, refusal to deal, resale price maintenance, resale price maintenance, ये कई तरह के एग्रीमेंट हैं जिसको हम एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स कहते हैं। रीसेल प्राइस मेंटेनेंस, ठीक है, आप ये नोट कर सकते हैं। Cartels for bid rigging, cartels for bid rigging, शाबाश। कोल्यूसिव बिडिंग, ये कई तरह के बेटा एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स होते हैं। कोल्यूसिव बिडिंग, ये सब प्रोहिबिटेड हैं, ऐसा करना, CCI से पंगा लेना, मतलब ये काम करोगे, इस काम का लीगल इफेक्ट क्या है कि आपने CCI के पंगा ले लिया, ठीक है। और CCI से पंगा ले लिया मतलब मधुमक्खी के घोंसले में आपने हाथ डाल दिया, ठीक है।
ये सब एग्रीमेंट्स हैं, ठीक है। दीज एग्रीमेंट्स, है ना। आइए आगे नो, आप कंटिन्यू नोट करेंगे नेक्स्ट पैराग्राफ में, जहां ये पॉइंट्स आप लिख लेंगे सारे। यहाँ आपने सारे पॉइंट लिखे और जहां आपने ये सारे पॉइंट लिखे उसके नीचे एक, एक पैराग्राफ आप लिखेंगे, शाबाश। All these agreements shall be considered, shall be considered anti-competitive, anti-competitive और एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स हैं, तो एग्रीमेंट या तो वैलिड होता है या वॉइड होता है, तो इनकी क्या पोजीशन है, एंड वॉइड, इसीलिए वॉइड है। ऐसे लिखिए आप, and hence void, and hence void, क्योंकि ये एंटी कॉम्पिटिटिव होते हैं इसीलिए ये वॉइड है, गलत है, anti competition and hence void, ठीक है बेटा, हेंस वॉइड, फुल कोमा लगाइए, फुल स्टॉप नहीं लगाइए। इफ दे, अब कंपटीशन एक्ट का और एमआरटीपी में मैं थोड़ा डिफरेंस भी करूंगा। इफ दे कोज और लाइकली, कंडीशन लगा दी, कब वॉइड होंगे, इफ दे कोज और likely to cause, cause और likely to cause an appreciable, थोड़ा बहुत नहीं, देखो थोड़ा बहुत तो आप मार्केट में जब ऑपरेट करोगे तो थोड़ा बहुत तो कॉम्पिटिटर पर फर्क पड़ेगा ही पड़ेगा। कोज एप्रिशिएबल, एप्रिशिएबल मतलब, एप्रिशिएबल का मतलब यहाँ पे ये है कि सामने वाले का दम ही घोट दिया आपने, गला ही दबा दिया उसका, उसको जीने नहीं दे रहे आप। Appreciable adverse effect on the competition in India, ठीक है, ये लाइन, ये लैंग्वेज आपने अच्छे से लर्न करनी है, बहुत यूज होने वाला है इस लाइन का, ठीक है। If they cause in competition in India, आइए पहले पूरी बात लिखिए फिर आपको और गहराई तक इस बात की लेके जाएंगे। इफ दे कोज और लाइकली टू कोज, देखो छोटा मोटा नहीं, एप्रिशिएबल वर्ड यूज किया, appreciable adverse effect, effect on the competition in India. भाई काम देखो, बिजनेस करने के लिए हो सकता है कि ये काम करने पड़े, ऐसा नहीं है कि हर सिचुएशन में ये वॉइड होंगे। रीसेल प्राइस मेंटेनेंस हर सिचुएशन में वॉइड नहीं होगा, हर सिचुएशन में थोड़ी वॉइड होगा रीसेल प्राइस मेंटेनेंस। मैन्युफैक्चरर अपने प्रोडक्ट के ऊपर प्राइस कोट कर रहा है, इसको बोलते हैं रीसेल प्राइस मेंटेनेंस, कि रिटेल कस्टमर को प्राइस कितने का मिलेगा। हर सिचुएशन में वॉइड नहीं होगा। टाई इन अरेंजमेंट हर सिचुएशन में वॉइड नहीं होगा। कॉम्बो, कॉम्बो, कॉम्बो ऑफर बेटा, टाई इन अरेंजमेंट मतलब कॉम्बो ऑफर। जैसे आप, मैं, आप जाते हैं ना मूवी देखने जाते हैं तो वहाँ पॉपकॉर्न के साथ पेप्सी फ्री मिलती है। पेप्सी फ्री देते हैं मतलब फ्री तो कुछ नहीं देते वो, ठीक है। अ, दस रुपए की पॉपकॉर्न देते हैं तो उसके लिए दो सौ ढाई सौ रुपये ले लेते हैं, तीन सौ रुपये ले लेते हैं, और साथ में कहते हैं कि ये, ये कोक फ्री है। फ्री कुछ नहीं होता, उसको टाई इन अरेंजमेंट बोलते हैं बेटा। Exclusive dealing, refusal to deal, cartels for bid rigging, इन कंसेप्ट्स को बेटा डिटेल में मैं डिस्कस करूँगा। बस आप इतनी बात याद रखिए, दे आर वॉइड, मेरे साथ बोलिए, they are void if they, if they have appreciable adverse effect on the competition. तो ऐसे हमने बेटा पाँच सेक्शंस पढ़ने हैं, अभी हमने एक किया है। अभी हम सिर्फ क्या बना रहे हैं, अभी हम उन एरियाज की लिस्ट बना रहे हैं कि इन एरियाज में CCI काम करेगा। तो पहला एरिया हमने क्या बनाया, prohibition of anti competitive agreements. If these agreements are there, ठीक है, and, and if they put ad-, uh, adverse effect on the competition, then they are void. ठीक है, शाबाश। देखो यहाँ पर, अ, थोड़ा सा लचीलापन है। एमआरटीपी एक्ट तो क्या करता था, स्ट्रिक्टली वो तो मना कर देता था ये काम करना ही नहीं है भाई तुम्हें, ये काम करने नहीं देंगे तुम्हें। या लेकिन कॉम्पिटिट, एंटी कॉम्पिटिटिव कंपटीशन एक्ट में क्या आप खास बात पाएँगे कि यहाँ थोड़ा सा लचीलापन है। कहता है कि अगर करो लेकिन एंटी कॉम्पिटिटिव होगा तो छोड़ेंगे नहीं, कर लो लेकिन एंटी कॉम्पिटिटिव होगा तो छोड़ेंगे नहीं। आइए सेकंड एरिया देखते हैं जहाँ पे CCI काम करेगी। CCI की, शाबाश बेटा, प्रोहिबिशन ऑफ, देखो बेटा शाबाश, अब यहाँ भी आप एमआरटीपी और CCI में, कंपटीशन में मैं डिफरेंस आपको थोड़ा सा करके दिखाऊँगा। शाबाश, थोड़ा सा इन्वॉल्व होके करना पड़ेगा बेटा ये काम आपको। प्रोहिबिशन पाँच सात नंबर लेने हैं एग्जाम में तो आसान नहीं है, इसके लिए पूरा दमखम लगाना पड़ेगा आपको। Prohibition of abuse of dominant, abuse of dominant position, prohibition of abuse of dominant position. Dominant position मतलब पावरफुल, पावरफुल पोजीशन, ठीक है। अब्यूज का मतलब होता है आप अगर पावरफुल है ना भाई, भगवान ने आपको लंबा चौड़ा शरीर दिया है ना, तो जाके यार कुछ करो यार, कुछ मॉडलिंग वॉडलिंग करो, विजेंद्र सिंह की तरह बॉक्सिंग करो, सुशील कुमार की तरह रेसलर बन जाओ, जॉन अब्राहम की तरह एक्टर बन जाओ, खली की तरह फाइटर बन जाओ, कुछ करो यार। लेकिन ये क्या मतलब हुआ कि आप कमजोर लोगों को तंग करोगे? क्योंकि आप डोमिनेंट हैं, आपकी पावरफुल पोजीशन है, आप उस पोजीशन का भाई यूज करें, मिसयूज ना करें। मिसयूज को बोलते हैं एब्यूज। अगर आप अपनी पोजीशन को एब्यूज करेंगे, आप तगड़े लाला हैं, आपके पास अपना गोडाउन है, अपनी फैक्ट्री है, अपनी दुकान है, ठीक है, आपके पास, अ, जॉइंट फैमिली है, आपके पास जॉइंट फैमिली है, आपके पास इकोनॉमी ऑफ स्केल पे ऑपरेट करने की रिसोर्सेज हैं, भगवान ने आपको अच्छा लंबा चौड़ा आपको, अ, एम्पायर दिया है। लेकिन ये क्या बात हुई, मैं जब बिजनेस करने आया आपके कंपटीशन में तो आप तो बिल्कुल नीचे आ गए यार, आपने तो अपना स्टैंडर्ड बिल्कुल गिरा दिया। ठीक है, मैं आया था अपने गाँव से जमीन बेच के, ठीक है, मैंने किराए पे दुकान ली, किराए पे फैक्ट्री ली, बैंक से लोन लिया, ठीक है, आपके कंपटीशन में मैं प्रोडक्ट बना रहा था, आपने क्या करा, कॉस्ट प्राइस से नीचे बेचना शुरू कर दिया आज, आ, मेरी, आ, मुझे परेशान करने के लिए। तो आप क्या कर रहे हैं, आ-, आपने अपनी कॉस्ट प्राइस से नीचे माल बेचना शुरू कर दिया। आपकी कॉस्ट आ रही है सौ रुपए, आपने बेच रहे हो नब्बे रुपए पे। अब आप अपनी कॉस्ट प्राइस से, आपकी कॉस्टिंग पहले मुझसे पहले ही क-, कम थी, क्योंकि आपके पास अपनी दुकान है, अपना गोडाउन है, अपनी फैक्ट्री है, मेरे पास सब ये किराए की है। मेरी कॉस्टिंग तो पहले ही कम आ रही, ज्यादा आ रही थी आपसे, और आपने अपनी कॉस्टिंग से भी नीचे बेचना शुरू कर दिया। आप अपनी पोजीशन को डोमिनेंट यूज कर रहे हैं, ठीक है, आप अपनी पोजीशन का मिसयूज कर रहे हैं, ये नहीं करने देंगे आपको, CCI से रोकेगी आपके लिए। सेक्शन फोर, शाबाश, ये क्या है बेटा, सेक्शन फोर, डिटेल में करेंगे सेक्शन फोर को, अभी तो सिर्फ हम उस एरियाज की लिस्ट बना रहे हैं जिन एरियाज में कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया काम करती है। शाबाश, आइए, इम्पोजिंग, इम्पोजिंग अनफेयर, अनफेयर और डिस्क्रिमिनेशनरी, डिस्क्रिमिनेशनरी, डिस्क्रिमिनेटरी कंडीशंस दुनिया की एक बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी है एरिक्सन, सुना होगा आपने एरिक्सन। दुनिया में हर दूसरा फोन जो बनता है उसमें एरिक्सन की टेक्नोलॉजी लगती है। इम्पोजिंग अनफेयर और डिस्क्रिमिनेटरी कंडीशंस। इंडिया में जब थ्री जी आया तो एक कंपनी थी आईबॉल, वो बेचारी टू जी सेट बना बना के बेच रही थी मेहनत करके। आईबॉल मोबाइल फोन में, आईबॉल भी एक अच्छा ऑपरेटर है इंडिया के अंदर, अच्छा एंटरप्राइज है, अच्छा बिजनेस, ठीक ठाक बिजनेस कर लेते हैं बेचारे। तो क्या हुआ, एरिक्सन कहता है आईबॉल को कि तूने आज तक जितने सेट बेचे हैं, तूने हमारा पेटेंट यूज किया है, बहुत सारे पेटेंट है, हजारों पेटेंट हैं एरिक्सन के पास। दुनिया के ये जो मोबाइल टेक्नोलॉजी के ऊपर हजारों, कई हजार पेटेंट हैं, कई हजार, हजारों भी नहीं, कई हजार पेटेंट हैं। तो एरिक्सन कहता है आईबॉल को कि भाई तूने आज तक जितने सेट बेचे <clears throat> उन पे हमें रॉयल्टी दे, क्योंकि तूने हमारे पेटेंट यूज किए हैं, और तू हमें अगर आज तक तूने जो टू जी सेट बेचा, मान ले तूने आज तक एक करोड़ टू जी सेट बेचे इंडिया में, तो हमें एक करोड़ सेट पे अपनी रॉयल्टी चाहिए, क्योंकि तूने ना हमारे पेटेंट यूज किए हैं। आईबॉल कहता है ठीक है भैया, आप मुझे लिस्ट दे दो पेटेंट की, पेटेंट की लिस्ट दे दो कि मैंने कौन कौन से पेटेंट यूज किए हैं, मैं आपको रॉयल्टी दे देता हूं। एरिक्सन कंपनी कहती है, इंडिया जो इंडियन डिवीजन है एरिक्सन, वो कहती है कि अगर तूने ये आज के बाद लिस्ट मांग ली ना हमसे, पेटेंट की लिस्ट, लिस्ट भी तूने मांग ली ना आज के बाद, तो तेरे को थ्री जी टेक्नोलॉजी नहीं देंगे, और टू जी टेक्नोलॉजी के साथ ही तू फोन बेचता रही हो अपनी। यानी एक डोमिनेंट पोजीशन, एक पार्टी, पावरफुल पार्टी है, मल्टीनेशनल कंपनी है, दुनिया की टेक्नोलॉजी की सबसे बड़ी कंपनी है, one of the biggest company of the world, वो एक भारत की छोटी सी कंपनी पर क्या कह रही है, हफ्ता वसूली कर रही है। हफ्ता वसूली कैसे कर रही है? कहता है कि हमें रॉयल्टी चाहिए। तो यहां पे अब क्या करे, यहां पे अब क्या उनकी ये नाजायज मांग को पूरा कर ले आईबॉल? आईबॉल के सामने दो ऑप्शन है, अगर नाजायज मांग पूरा करती है तो वो लॉस में जाती है, लॉस में बिजनेस वैसे ही बंद हो जाता है, लॉस में बिजनेस वैसे ही नहीं चलता। अगर नहीं पूरा करती तो वो मार्केट में इररिलेवेंट हो जाएगी, आई बॉल मार्केट में इररिलेवेंट हो जाएगी, क्योंकि थ्री जी टेक्नोलॉजी नहीं मिलेगी, और थ्री जी टेक्नोलॉजी अगर नहीं दी एरिक्सन ने उन्हें, तो वो करेंगे क्या मार्केट में। ये, ये उस टाइम की बात बता रहा हूं जब फोर जी नहीं आई थी, थ्री जी की बात बता रहा हूं, बारह तेरह की बात बता रहा हूं आपको, दो हज़ार बारह दो हज़ार तेरह की बात बता रहा हूं। तो क्या करा बेटा, आई बॉल ने CCI को कंप्लेंट करी और CCI ने इंक्वायरी करी, इन्वेस्टिगेशन करा एरिक्सन के मोडस ऑपरेंडी पर, काम करने के तरीके पर, और फिर उनको रिलीफ दिया। तो ये काम है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। जब एक बड़ी पार्टी आपको भगवान ने डोमिनेंट पोजीशन पर बनाया है भाई, उसका यूज करो आप, उसका मिसयूज थोड़ी करने देंगे। तो सेक्शन 4 डोमिनेंट पार्टी को अपनी पोजीशन को मिसयूज करने से रोकता है। इम्पोजिंग अनफेयर और डिस्क्रिमिनेटरी कंडीशंस और, और लिमिटिंग और limiting and restricting, limiting and restricting production of goods, आप ध्यान से नोट करेंगे बेटा, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स और सर्विसेज और इंडल्जिंग इन प्रैक्टिसेस और इंडल्जिंग इन प्रैक्टिसेस रिजल्टिंग इन, समझाऊँगा बेटा, आप नोट कर लीजिए, resulting in denial of market access, denial of market access की एक पर्टिकुलर मार्केट को आपको एक्सेस ही नहीं करने देंगे। क्यों नहीं करने देंगे? क्योंकि आपकी गर्दन हमारे हाथ में है। In any manner, in any manner और through in any other mode, any manner और, और through in any other mode is prohibited, is prohibited, is prohibited, यानी मना है। क्या कहता है सेक्शन 4? आइए ध्यान से मेरे साथ नोट करेंगे बेटा कि इम्पोजिंग अनफेयर, इम्पोजिंग अनफेयर, अगर एक पार्टी दूसरी पार्टी पर अनफेयर और डिस्क्रिमिनेटरी अपनी मर्जी से शर्तें, शर्तें लगा दे, जैसे एरिक्सन ने आईबॉल पे लगा दिया कि देख तू हमें रॉयल्टी दे, बोलता है कि किस, किस चीज पे रॉयल्टी दूँ, कहता है आज तक जितने भी तूने फोन बेचे हैं उस पर रॉयल्टी दे।
किस चीज की रॉयल्टी दूं? क्योंकि तूने हमारे पेटेंट, पेटेंट यूज किए हैं। अच्छा, तो कौन कौन से पेटेंट यूज किए हैं बता दो। डिस्क्रिमिनेटरी बोलता है कि नहीं नहीं वो मेरी मर्जी है, वो मैं बताऊंगा कि तूने इस, इस पे पेटेंट यूज किया है तो तू ये वाली रॉयल्टी दे, वो मेरी मर्जी है, मैं बताऊंगा, तू नहीं बताएगा, ठीक है, तेरा पूछने का कोई हक नहीं है। उसको बोलते हैं डिस्क्रिमिनेटरी। समझ गए? यहाँ पे डिस्क्रिमिनेटरी का मतलब है, मतलब अपने बाप की प्रॉपर्टी समझ रखा है, मतलब कोई लॉजिक नहीं है, विदाउट लॉजिक, ठीक है, कोई लॉजिक नहीं है, कोई डिस्क्रिमिनेटरी, समझ गए आप डिस्क्रिमिनेटरी वर्ड, डिस्क्रिमिनेटरी शर्तें लगा दी, यानी दूसरी पार्टी की बात को मन, सुने बिना, दूसरी पार्टी की परवाह करे बिना, वो कौन है क्या है उस बात की परवाह करे बिना डिस्क्रिमिनेटरी कंडीशंस लगा दी, डिस्क्रिमिनेटरी कंडीशंस, और limiting any restrict and restricting production of goods और सर्विस, और इंडल्जिंग इन प्रैक्टिसेस, या फिर indulging in practices resulting in denial of market access, ऐसी प्रैक्टिसेस करना कि तेरे को उस मार्केट में एक्सेस नहीं करने देंगे। जैसे एरिक्सन ने, एरिक्सन ने आईबॉल को धमकाया कि तेरे को थ्री जी मार्केट में एंटर ही नहीं करने देंगे, कर ले तू, क्या करेगा? या तो फिर हमारे को रॉयल्टी दे इन एनी मैनर, किसी भी तरीके से, और थ्रू एनी अदर मोड, और किसी भी मोड से, इज प्रोहिबिटेड, इज प्रोहिबिटेड, वो क्या है बेटा? प्रोहिबिटेड है, इज प्रोहिबिटेड, इज प्रोहिबिटेड, वो प्रोहिबिटेड है, प्रोहिबिटेड है। प्रोहिबिटेड मतलब क्या? मना है, आपको ये काम नहीं करने देंगे, किसी हालत में नहीं करने देंगे। सेक्शन 4 ये कहता है, ये एक एरिया है जहां पे डोमिनेंट पार्टी अपनी पोजीशन को अब्यूज करे और वीकर पार्टी को तंग करे, बिजनेस करने से मना करे, या उसके बिजनेस को इररिलेवेंट बना दे, या उसके एग्जिस्टेंस को ही इररिलेवेंट बना दे। तो ऐसी प्रैक्टिसेस को रोकने के लिए CCI, CCI जैसे, जैसे भगवान मुश्किल की घड़ी में भगवान हेल्प करते हैं अपनी भगत की, ठीक है, जैसे द्रौपदी एक समस्या में फंस गई थी, युधिष्ठिर ने उसे दाव पे लगा दिया था, ठीक है, सबसे शक्तिशाली व्यक्ति भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव, युधिष्ठिर की पत्नी, जिसे भरी सभा में ले आया गया, ठीक है, और उसके साथ, उसके साथ मिसबिहेव किया गया द्रौपदी के साथ। उसने देखा कि यहाँ तो ये जो मेरे पांच पति बैठे हैं ये तो निकम्मे हैं, ये तो बेकार हैं, ये किसी काम के नहीं, ये नहीं, ये नहीं मेरी, अ, मेरे डिग्निटी को बचा पा रहे। तो उसने लॉर्ड कृष्णा से अपील करी। फिर लॉर्ड कृष्णा ने अपने तरीके से द्रौपदी की लाज बचाई, द्रौपदी को बचाया। तो कुछ वही रोल यहाँ पे CCI का है कि कोई अगर कंपनी आपको तंग करे, कोई कॉम्पिटिटर आपको तंग करे, कोई अपनी पोजीशन को डोमिनेट करे, एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट करे, तो आप CCI के पास एप्लीकेशन करेंगे, CCI के पास गुहार लगाएंगे और CCI आपके रेस्क्यू के लिए आ जाएगी, इतनी पेनल्टी लगा देगी। दूसरी पार्टी अगर कसूरवार है कि सात पुश्तें उसकी याद रखेंगी कि किसी माई के लाल ने कोई पेनल्टी लगाई थी। आइए थर्ड पॉइंट हम यहाँ डिस्कस करेंगे बेटा। Third point is very very important.
थर्ड है रेगुलेशन। अभी देखो दो हमने प्रोहिबिशन डिस्कस करी, अभी हम बात करेंगे रेगुलेशंस की। रेगुलेशन, रेगुलेशन ऑफ कॉम्बिनेशन, एक बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन हुआ पिछले साल 2015 की बात करूँ तो एयरटेल, एयरटेल भारती ग्रुप ने और फ्यूचर ग्रुप ने एक, अ, कॉम्बिनेशन किया। फ्यूचर ग्रुप जो ये रिटेल चेन वगैरह बना, अ, चलाते हैं और भारती का बीच में कॉम्बिनेशन हुआ। तो अगर आप इतने बड़े-बड़े कॉम्बिनेशन करोगे, एक लिमिट, मॉनेटरी लिमिट आप पढ़ोगे, मॉनेटरी लिमिट दो लेवल की होगी, सेल पर भी होगी और एसेट्स भी, एसेट्स की वैल्यूएशन पर भी होगी। यानी आपकी एसेट्स की वैल्यूएशन करेंगे, आपकी सेल की वैल्यूएशन करेंगे और लिमिट देंगे। तीन काम पढ़ने हैं आपने, तीन बातें याद रख लीजिए। पहला आपको क्या करेंगे, एक आपकी एसेट्स की वैल्यूएशन होगी, दूसरा आपकी टर्नओवर की वैल्यूएशन होगी और तीसरी लिमिट गवर्नमेंट आपको बताएगी, उनको कंपेयर करेंगे। अगर आप थ्रेशोल्ड पर टच करेंगे या थ्रेशोल्ड के पार चले जाएँगे, आप दोनों की टर्नओवर या आप दोनों की एसेट्स, जैसे मान लीजिए कंपनी ए और कंपनी बी, कंपनी ए और कंपनी बी आपस में मर्ज होना चाहती हैं और कंपनी सी बनाना चाहती हैं, ए और बी मिला के सी को बनाना चाहते हैं, ठीक है। अब, अब सी, सी की, ठीक है, एसेट्स देखेंगे, अब जो सी कंपनी बनेगी इसकी एसेट्स देखेंगे, इसकी सेल देखेंगे, टर्नओवर देखेंगे, ठीक है। और फिर जो गवर्नमेंट ने एसेट्स की लिमिट बताई है, एसेट्स की लिमिट बताई है और टर्नओवर की लिमिट बताई है, अगर ये सी की एसेट्स इस लिमिट को टच कर जाएँगी, इस लिमिट के को ब्रीच कर जाएँगी, तो फिर, फिर क्या होगा बेटा, शाबाश, CCI के पास रेगुलेट करने की पावर आ जाएगी। CCI इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन करेगी कि आप के इस एक होने से क्या कंपटीशन पर इसका बुरा असर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। बुरा असर नहीं पड़ेगा तो करने देंगे, बुरा असर अगर नहीं पड़ेगा तो करने देंगे, अगर उसका एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा, अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा, तो वो फिर कॉम्बिनेशन आपको, वो मर्जर आपको नहीं करने देंगे। This is the objective of regulation five, uh, section 5 and 6। तो इसमें दो सेक्शन करने हैं बेटा। टोटल मैंने 5 सेक्शन बताए थे आपको, 3, 4, 5 और 6। देखो इसमें हम 4 तो यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, शाबाश। आइए बात को आगे बढ़ाएँगे बेटा। Combination, combination which cause, which cause, which cause, cause मतलब कारण बनते हैं, और लाइकली टू कोज या कारण हो सकते हैं, कोज और लाइकली टू कोज, या तो कारण बनते हैं या कारण हो सकते हैं। An appreciable, an appreciable Appreciable adverse, adverse effect on competition, on competition, appreciable adverse effect on competition within the, within relevant market. Last session में मैं आपको बता के आया था, आप ध्यान रखना, within the relevant market, within the relevant market in India, in India are void, are void unless, unless, देखो लास्ट में बेटा, लास्ट बहुत जरूरी है, अनलेस इट इज अप्रूव्ड। देखो एमआरटीपी एक्ट में क्या था कि वो करने नहीं दे रहे थे, अगर आप लिमिट को क्रॉस कर गए तो करने नहीं देंगे। यहाँ पे क्या है, रेगुलेट कर रहे हैं, प्रोहिबिट नहीं कर रहे। Unless it unless it is approved by, unless it is approved by CCI। अगर CCI इसे अप्रूव कर देगा तो कोई बात नहीं, कर लो, ठीक है। और CCI क्या चेक करेगा, क्या इस कॉम्बिनेशन का, क्या इस कॉम्बिनेशन को करने से, ठीक है, CCI ये चेक करेगा कि इस कॉम्बिनेशन को करने से भाई कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। कॉम्बिनेशन विच कोज, जो हो चुका है, कारण बन चुका है, और लाइकली टू कोज, या कारण हो सकता है, an appreciable adverse effect on competition. इस लैंग्वेज को याद रखना है बेटा, an appreciable adverse effect on competition within the relevant market, within the relevant market in India are void unless it is approved by CCI। यानी वो कॉम्बिनेशन, वो कॉम्बिनेशन जो आप इंडिया में कर रहे हो, इंडिया की में रिलेवेंट मार्केट में आप कोई कॉम्बिनेशन कर रहे हो और उससे कॉम्बिनेशन पर, कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है बेटा, तो वो काम आपको नहीं करने देंगे। आप ध्यान से मेरी बात को सुनेंगे बेटा। आइए इसका हम लास्ट पॉइंट नोट करेंगे। शाबाश। कंपटीशन एडवोकेसी, और ये फोर्थ एरिया है कंपटीशन एडवोकेसी। CCI को हम एक ऐसी अथॉरिटी मान रहे हैं कि जो कंपटीशन मैटर पर जिसके पास एक्सपर्टीज है, जो कंपटीशन मैटर्स को डिटेल में रिसर्च करती है। तो कंपटीशन एडवोकेसी सेक्शन 49 बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, <coughs> सेक्शन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आइए डिस्कस करेंगे कि क्या है ये। While formulating, while formulating A policy on competition कौन बनाएगा पॉलिसी ऑन कंपटीशन? जब पॉलि-, जब पॉलिसी बनाने की बात आएगी, पॉलिसी मतलब कोई रूल्स रेगुलेशंस बनाने की बात आएगी, while formulating a policy on competition और on any other matter, और on any other matter, the central government, the central government, state government may make a reference, may make a reference to CCI for its opinion, for its opinion on the possible effect, on the possible effect of such policy on competition. भाई CCI के पास on the possible, पहले लिख लीजिए फिर समझाता हूँ, on the possible effect of such policy on competition. हाँ जी, कहते हैं जी while formulating a policy on competition और any other matter, the CG, central government, state government में, मे वर्ड है, ध्यान से सुनना बेटा, कोई कंपल्शन नहीं है कि CCI, CCI की एडवाइस लेनी ही लेनी है। एडवोकेसी कहते हैं कि किसी की सलाह को लेना, जब एक आदमी किसी की सलाह को लेते हैं, जब आप एक लीगल एक्सपर्ट के पास जाते हैं, कोई कानूनी पेच में आप फंस जाएँ और आप एक लीगल एक्सपर्ट के पास जाएँ तो उसको बोलते हैं एडवोकेसी। तो सलाह मशवरा करना, CCI के साथ गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट सलाह मशवरा कर सकती है, सलाह ले सकती है उसकी। मे वर्ड है लेकिन जरूरी नहीं है। May make a reference to CCI for its opinion. भाई CCI, हम ये पॉलिसी बना रहे हैं तो CCI की ओपिनियन में उस पॉलिसी का कंपटीशन पर क्या फर्क पड़ेगा, क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या प्रभाव पड़ेगा भाई उस पॉलिसी का, उस पॉलिसी जो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट बना रही है तो CCI से पूछ रही है कि हमारी इस पॉलिसी का कंपटीशन पर क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन CCI की जिम्मेदारी है, ध्यान से सुनना बेटा, the CCI shall, central government की तो डिस्क्रिप्शन है, मर्जी है वो CCI से एडवोकेसी ले या ना ले, लेकिन जब सेंट्रल गवर्नमेंट ले या स्टेट गवर्नमेंट ले तो CCI की क्या पावर है। CCI shall give, shall word है यहाँ, यहाँ, यहाँ याद रखना शेल वर्ड है और ऊपर याद रखना मे वर्ड है कि गवर्नमेंट का ऑब्लिगेशन नहीं है कि वो उसे रेफर करे, लेकिन CCI को, CCI का ये ऑब्लिगेशन है। CCI shall, CCI shall give the, give its opinion, give its opinion on the possible effect, on the possible effect of such policy, effect of such policy on competition, on competition, on competition. आइए इसका एक पॉइंट और भी हम नोट करेंगे यहां पर, कंपटीशन एडवोकेसी। देखो यहां पे बेटा दो बातें हैं कि गवर्नमेंट की मर्जी है कि वो किसी मुद्दे को, किसी पॉलिसी मेकिंग, किसी डिसीजन को CCI को रेफर करते हैं कि नहीं करती। फिर CCI 60 दिन के अंदर अपनी सलाह देगी। CCI कितने दिन के अंदर देगी? ठीक है बेटा, CCI shall give its opinion on the possible effect of such policy on competition. ठीक है बेटा, Within 60 days, आप नोट कर लीजिए बेटा, विद इन 60 डेज यहाँ पे नोट कर लीजिए, जो टाइम पीरियड है वो कितना है, CCI कितने दिन में देगी अपनी ओपिनियन, विद इन 60 डेज, 60 दिन के अंदर अपनी ओपिनियन दे देगी। शाबाश, नोट कर लीजिए ध्यान से। अब गवर्नमेंट की मर्जी है कि वो बात माने या ना माने, अब कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि जो CCI ने जो अपना व्यू रखा है गवर्नमेंट पॉलिसी बनाते समय उस व्यू को उस पॉलिसी में डालेगी या नहीं डालेगी, वो गवर्नमेंट की मर्जी है। सी तो बहुत ध्यान से सेक्शन 49 करना है। सेक्शन 45 पर क्वेश्चन बेटा एग्जाम में आने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। The central government, the central या फिर state government may thereafter, may thereafter, may thereafter take further action, take further action as it deems fit, as it deems fit. However, the opinion given by CCI, given by CCI shall not be binding, shall not be binding upon the central state government in formulating such policy, in formulating such policy. तो दोस्तों हमने देखा कि वो कौन-कौन से एरियाज हैं जहां पर CCI काम करेगी। तो एरियाज अफेक्टिंग कंपटीशन कौन-कौन से हैं, तो ये फोर पॉइंट्स के अंदर मैंने आपके साथ वो डिस्कस किया। अब आगे की, अ, नॉलेज के लिए दो तीन चीज़ें आपको ज़रूरी है सीखनी, आइए पहले उनको हम समझ लेंगे। तो एक तो हमें एंटरप्राइज को डिफाइन करना है बेटा, मीनिंग ऑफ एंटरप्राइज। एंटरप्राइज को section two clause H define करता है। एंटरप्राइज को section two clause H define करता है बेटा। क्या मतलब होता है? Means, enterprise means number first a person, a person. Number second a department of the government, a department of the government who, who or which, who use कर रहे हैं पर्सन के लिए, which use कर रहे हैं डिपार्टमेंट के लिए, which is or has been engaged in, engaged in any activity relating to, relating to production, number second storage, third supply, fourth distribution, fifth acquisition or control.
Control of articles, articles मतलब गुड्स, या यू कैन से गुड्स और गुड्स, ठीक है। मेरे साथ साथ डेफिनेशन नोट कीजिए, बिल्कुल मक्खन की जैसे समझाऊँगा बेटा आपको, बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। प्रोविजन ऑफ सर्विस, या वो क्या करते हो, सर्विस प्रोवाइड करते हो, provision of service of any kind, किसी भी तरह की सर्विस प्रोवाइड करते हैं, और इन्वेस्टमेंट, कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया हो, और बिजनेस, और business of acquiring, <coughs> holding, underwriting, underwriting और dealing with shares, debentures or other securities of any other <coughs> of any body corporate, of any body corporate. अब इन चारों पॉइंट के नीचे ये चारों काम वो कैसे करते हों, आइदर डायरेक्टली खुद इन्वॉल्व हो, और थ्रू, और through one और more of its units, one or more of its units यूनिट्स कह लो और डिविजन्स, इट्स डिविजन्स और सब्सिडरीज कह लो और subsidiaries is located, is located through one or more of units, divisions or subsidiaries, subsidiaries, whether such unit, whether such unit or division or subsidiary is located at, is located at the same place where the enterprise is located, जिसकी हम बात कर रहे हैं, और at different places, और at different place, different place और places. ये एंटरप्राइज सिखा रहे हैं बेटा आपको, एंटरप्राइज क्या होती है। सेक्शन 2 क्लोज एच में डिफाइन है। It means a person, a person और गवर्नमेंट और अ डिपार्टमेंट ऑफ द गवर्नमेंट। तो इसमें कोई पर्सन है, कोई भी पर्सन, जो पर्सन होते हैं बेटा, डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट या कोई डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट जो होते हैं, हु, हु और विच और है इज और हैज बीन, यहां पे ध्यान रखना, हु और विच इज और हैज बीन एंगेज्ड, किस काम में व्यस्त थे, in any activity relating to, कौन सी एक्टिविटी कर रहे थे, किसी चीज का प्रोडक्शन कर रहे थे, किसी चीज को स्टोर कर रहे थे, किसी चीज की सप्लाई कर रहे थे, किसी वस्तु की डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे थे, किसी, किसी भी चीज को एक्विजिशन और कंट्रोल ऑफ आर्टिकल्स और गुड्स, किसी भी आर्टिकल को, प्याज को, टमाटर को, चीनी को, ठीक है, कंट्रोल, उनका कंट्रोल प्राप्त कर रहे थे, एक्वायर कर रहे थे, यानी किसी भी चीज को कंट्रोल कर रहे थे, एक्वाजिशन यानी उन्होंने किसी भी चीज को कंट्रोल करने किया या कर रहे हैं या कर चुके हैं पीछे, ठीक है। या फिर क्या करते हैं ये कौन लोग, या तो कोई पर्सन या डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट, या तो फिर क्या करते हैं किसी सर्विस को प्रोवाइड करते हैं, यानी provision of any service, transportation, ठीक है, एविएशन, ट्रांसपोर्टेशन, इंश्योरेंस, कोई भी सर्विस ऑफ एनी काइंड, या फिर इन्वेस्टमेंट करते हैं, या फिर क्या करते हैं इन्वेस्टमेंट और या फिर बिजनेस ऑफ एक्वायरिंग, क्या करते हैं एक्वायरिंग, एक्वायरिंग मतलब प्राप्त करना, किसी चीज को एक्वायर करना, होल्डिंग, एक्वायर करने का बिजनेस करते हैं, होल्डिंग करने का धंधा करते हैं, अंडरराइटिंग करने का धंधा करते हैं, और डीलिंग विद शेयर्स, डिबेंचर्स, ठीक है, और other securities of any body corporate, किसी भी, किसी भी बॉडी कॉर्पोरेट के शेयर्स और डिबेंचर्स खरीदने का धंधा वगैरह करते हैं, अंडरराइटिंग करते हैं, एक्वायर करने का काम करते हैं, या तो खुद करते हैं आइदर डायरेक्टली, खुद कौन करेंगे, सच पर्सन और department of the government, such person और डिपार्टमेंट ऑफ द गवर्नमेंट, ये तो खुद डायरेक्टली करते हैं, या, या थ्रू वन और मोर इट्स यूनिट्स, या अपनी किसी यूनिट्स से, यूनिट्स का मतलब यहाँ क्या, डिविजन्स या subsidiaries companies, whether such unit, whether such unit or division or subsidiary is located at the same place where the enterprise is located or at different places. ये तो थी एंटरप्राइज की डेफिनेशन। अब यहाँ पे बेटा कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स लिखने हैं इस डेफिनेशन के लिए। आइए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स भी लिखेंगे कि जब हम इस एंटरप्राइज की डेफिनेशन को पढ़ें और इसमें हमने गवर्नमेंट को भी एक प्लेयर मान लिया है, तो ये बात ध्यान रहे आपकी कि sovereign functions are excluded. Sovereign functions government दो तरह के काम करती है। इंडिया में गवर्नमेंट दो तरह के काम करती है। इंडिया में गवर्नमेंट बिजनेस भी करती है, प्राइवेट सेक्टर के साथ कॉम्पीट भी करती है, ठीक है, और सरकार भी चलाती है। तो जो सरकार चलाने वाले काम हैं, सवरन फंक्शंस कहते हैं उन्हें, सरकारी काम, सवरन फंक्शंस आर एक्सक्लूडेड। तो गवर्नमेंट के वो काम जो सरकार चलाने वाले हैं वो एंटरप्राइज की डेफिनेशन से एक्सक्लूडेड हैं। आइए नोट करेंगे इस बात को। Any activity, any activity of the government, any activity of the government, ठीक है बेटा, रिलेटेबल टू, रिलेटेबल, ध्यान से नोट करेंगे, relatable to the sovereign function of the government including all activities, including all activities carried on by the departments of central government dealing with dealing with number first atomic energy, sovereign function भी एक्सक्लूडेड है और ये वाले काम भी एक्सक्लूडेड हैं। नंबर दो करेंसी से रिलेटेड मुद्दे, डिपार्टमेंट्स जो भी हैं। नंबर तीन है defence of the country. Number four space, स्पेस, अंतरिक्ष, shall be excluded, shall be excluded from the above purview, from the definition, from the above, जो ऊपर आपने डेफिनेशन लिखी एंटरप्राइज की, उसके दायरे से ये चीजें बाहर हैं, ये वाले डिपार्टमेंट बाहर है और वो वाला सॉवरेन फंक्शंस बाहर है। एक्टिविटी या एक वर्ड यूज हुआ activity, any uh, person or department of the government who or which is or engaged in engaged in any activity. Activity का मतलब यहाँ क्या है? एक्टिविटी, एक्टिविटी बोले एक्टिविटी, एक्टिविटी मतलब क्रिया। एक्टिविटी क्या मतलब क्या है? इंक्लूड्स, एक्टिविटी में हम क्या-क्या चीजें इंक्लूड करते हैं? प्रोफेशन और ऑक्यूपेशन, दोनों चीजें इंक्लूड करेंगे। आइए, इसमें प्रोफेशन भी इंक्लूड है और ऑक्यूपेशन भी इंक्लूड है। यूनिट डिवीजन का मतलब है प्लांट, कोई फैक्ट्री, कोई ब्रांच, ठीक है बेटा। तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये आप डिस्कस करेंगे सेक्शन टू एच की डेफिनेशन से। तो सेक्शन टू एच में मैंने क्या बताया आपको, डेफिनेशन बताई बेटा कि पर्सन और department of the government who और विच इज और has been engaged in any activity relating to, ये, ये हमने दे-, चार एक्टिविटी देखी, एक दो तीन चार, और इन एक्टिविटी को वो पर्सन या इंटर, अ, गवर्नमेंट खुद करे या किसी के थ्रू करे, थ्रू किसके करेगी, अपने किसी डिवीजन के, यूनिट के या सब्सिडरीज के थ्रू, ठीक है, वो उसी प्लेस पर सिचुएटेड हो या डिफरेंट प्लेसेस पर सिचुएटेड हो। लेकिन आपने ध्यान रखना कि जब हम गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं तो sovereign functions are excluded, sovereign functions are excluded from the purview of this definition. Any activity of the government relatable to the sovereign functions of the government including all activities, और इसमें हम क्या, क्या कैरी करेंगे, carried on by the department of the central government dealing with automatic, यानी सवरन फंक्शंस, और ये वाले डिपार्टमेंट्स एक्सक्लूडेड हैं, ये हम एंटरप्राइज की डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं करेंगे। Atomic energy, currency, space shall be excluded from the above above purview. और एक्टिविटी का मतलब यहाँ पे क्या है, प्रोफेशन है और ऑक्यूपेशन है। आप ध्यान से बेटा मेरी बात को सुनेंगे। सेक्शन थ्री फोर फाइव सिक्स को पढ़ने के लायक मैं आपको बना रहा हूँ। जो जो वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं उन वर्ड्स को पहले आपको समझा रहा हूँ ताकि आप सेक्शन थ्री फोर फाइव सिक्स को मक्खन की तरह समझ सकें। और कोई भी आपको डाउट आए आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर है nine eight one eight zero five zero two five two.
आप इस फ़ोन पे संपर्क कर सकते हैं। आपको अगर ऑनलाइन क्लासेस चाहिए तो आप मुझसे संपर्क करेंगे। अब हम आपको बहुत खूबसूरत तरीके से ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करेंगे, घर बैठे आपको, और एक एक चीज़ समझाएंगे, एक एक डाउट आपका दूर करेंगे, कोई भी आपको मन में कंफ्यूजन नहीं रहने देंगे, ठीक है। और आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चन कैसे लिखने हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस तैयार करने हैं, जितने भी रिसेंट अमेंडमेंट्स हैं, ये सब चीज़ों को आपको गाइड किया जाएगा, ठीक है, और आपकी सक्सेस को इंश्योर किया जाएगा। Thank you very much for watching.